Hello, very good morning to all of you my dear students. आज हम बात करने वाले हैं DIVISION OF HIMALAYAS की। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा जिसमें हमने ओरिजिन ऑफ हिमालय की बात की तो आप डेफिनेटली उस वीडियो को भी देखें। और आज हम जो DIVISION OF HIMALAYAS का ये पार्ट टू कर रहे हैं, जो हमने अपना division northward to the eastward कर दिया है, ठीक है, उसमें अलग अलग हमने पर्वत को डिफाइन किया है कि कौन से रेंजेस है, किस तरह से उसमें डिवीज़न हुआ है हिमालयाज़ का। तो आज हम करने वाले हैं इसका जो north to toward the south की तरफ, ठीक है, यानी कि इसका जैसे ट्रांस हिमालय से लेकर शिवालिक तक इसमें डिवीज़न किस तरह से है, कौन कौन से एरिया कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, उसके बारे में आज हम इसमें पूरा का पूरा डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ बने रहे, जुड़े रहे। लेकिन उससे पहले आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना कि अगर आप एच पी अलाइड के लिए हमारे साथ लाइव क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, जहां पे आपको क्या दिया जाएगा कि कंप्लीट स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, डेली मॉक टेस्ट रहेंगे, वीकली क्विजेज भी रहेंगे, और साथ ही साथ ये जितना भी प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन क्लासेस का, ये आपके साथ शेयर किया जाएगा और इसकी रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपके साथ शेयर किया कर दी जाएगी। और इसी के साथ साथ अगर आप हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ये दो नंबर रहेंगे और इसमें से ये वाला नंबर व्हाट्सएप रहेगा, ये वाला नंबर भी व्हाट्सएप रहेगा, तो दोनों पे आप हमें व्हाट्सएप भी लिंक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं महत्वपूर्ण topic that is trans Himalayas and the greater Himalayas, lesser and middle Himalayas and Shivalik और OUTER HIMALAYAS। अगर आप इसका फॉर्मेशन और डिवीजन्स की बात करेंगे तो आप कुछ इस तरह से इसको देख देख पाएंगे यहाँ पे कि जो हमारा हिमालयाज़ है, ठीक है, वो कुछ अलग-अलग श्रेणियों में बटा है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, ठीक है, ये अपर वाला पोर्शन, तो ये कौन सा हिमालय कहलाता है हमारा ट्रांस हिमालय, जिसकी हम पहले बात करने वाले, पहला टॉपिक यही रहेगा हमारा, पहली स्लाइड यही रहेगी डिस्कशन की, ट्रांस हिमालय। उसके बाद नेक्स्ट जो लेवल आता है that is greater Himalaya, then this is come the, ठीक है, मिडल हिमालय। ये किस किस के बीच है, ग्रेटर हिमालय और शिवालिक हिमालयाज के बीच का जो पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, मिडल हिमालयाज के नाम से जानते हैं। इसी तरह से हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में इसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ट्रांस हिमालयाज की, तो ट्रांस हिमालयाज मैंने बताया था आपको मैप में ये वाला जो पोर्शन रहेगा, ठीक है, तो ये पोर्शन हमारा कौन सा कहलाएगा, ट्रांस हिमालय के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। अगर इसको थोड़ा सा और मैं हाईलाइट करूं तो यहाँ पे इस, इस पोर्शन को आप देखेंगे तो this is called the trans Himalaya. Then comes the next point that is the trans Himalayas mountain region और the Tibet Himalayan region is located to the north of the Great Himalayas, which is consist of the Karakoram, Ladakh, Zanskar and Kailash mountain ranges. ठीक है, यहाँ पे ये तीन, चार रेंजेस महत्वपूर्ण है। कौन-कौन सी महत्वपूर्ण है यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ मैप में।
यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियरली दिखेगा। पहली जो रेंज आती है that is this one this one is Karakoram range ठीक है। ये कौन सी है? काराकोरम रेंज है। This is our Ladakh range ठीक है। And this is our Zanskar range ये वाली जो रेंज रहेगी this is our Zanskar range और ये वाला जो यहाँ पे पोर्शन है this is Kailash range ये वाला पोर्शन ठीक है this is Kailash range तो ये चार रेंजेस हैं यहाँ पे, और यहाँ की जो महत्वपूर्ण विशेषता फर्दर देखेंगे अगर आप तो यहाँ पे आपको इसका जो एलिवेशन है वो लगभग लगभग 1000 kilometre east to west direction की तरफ है। यानी कि आपका जो ईस्ट है ईस्ट टू वेस्ट की तरफ इसका जो डायरेक्शन रहेगा that is 1000 kilometre. And जो इसका सी अबव सी लेवल से एलिवेशन है that is round about 3000 metre. And इसको अगर आप मोटे मोटे तौर से देखेंगे तो इसकी जो हाइट रहती है वो 10,000 से 12,000 के फीट के लगभग लगभग रहती है। और इसी तरह से अगर इसकी विड्थ की बात करेंगे, ठीक है, अगर हम विड्थ की बात करते हैं, इसके जो प्रोपोर्शनल जो विड्थ की बात आती है, यहाँ पे थोड़ा सा इसको आ, अगर मैं इरेज करके बताऊं आपको, ठीक है, अगेन, तो यहाँ पे आ, इस वाले पोर्शन में जो ये ये वाला पोर्शन है, ठीक है, इसकी जो सेंट्रल पोर्शन है यहाँ पे इसकी जो विड्थ रहेगी that will be 225 kilometre. कितनी रहेगी? 225 किलोमीटर। लेकिन जो इसके एक्सट्रीमिस्ट पॉइंट है वहाँ पे ये केवल और केवल 40 किलोमीटर की विड्थ में फैला हुआ है। क्लियर? और उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है that is about कि जो नंगा पर्वत है, ठीक है, वो कहाँ पे एग्जिस्ट करता है? जास्कर रेंज में, और जिसकी हाइट 8126 मीटर है। जिसकी हाइट कितनी है? 8126 मीटर है। जास्कर रेंज हमने कहाँ पे बताई थी आपको? जास्कर रेंज हमने बताई थी आपको इस पोर्शन पे, ठीक है, ये वाला हमारा जास्कर रेंज है, ये वाला। तो यहीं पे हमें नंगा पर्वत देखने को मिला जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8126 किलोमीटर है। ये इसकी टोटल की टोटल हाइट है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे डिस्कशन का, that is कि north of the Zanskar range and running parallel to it is the Ladakh range, ठीक है, किधर की तरफ? जब हम जास्कर रेंज से नॉर्थ की तरफ चलते हैं तो पैरेलली हमें लद्दाख रेंज देखने को मिलती है, लद्दाख रेंज, ठीक है, नॉर्थ की तरफ। यहाँ पे देखिए आप, ये कौन सी है? ये वाली हमारे पास Ladakh range, similar to the parallel of Zanskar range. इसके पैरेलल ही हमारे पास यहाँ पे क्या दिख रही है? लद्दाख रेंज दिख दिख रही है। तो that is very important point. And then comes next point, that is कि only a few peaks of this range attain heights of 6000 metre. कितनी? 6000 मीटर की हाइट इसमें कुछ एक पीक्स है जो 6000 मीटर की ऊंचाई तक है। एंड then कैलाश रेंज है, ठीक है। कैलाश रेंज कहाँ पे है आपको मैंने बताया था लास्ट वन, ठीक है। लास्ट वन का क्या बताया था मैंने, ये वाला पोर्शन यहाँ पे देखिए आप, कैलाश रेंज, ये वाला जो कैलाश रेंज ये वाला पोर्शन है, ठीक है, Kailash range. So this Kailash range is in the western Tibet, is an offshoot of the no, is offshoot of the Ladakh range, and uh, the highest peak is Mount Kailash, that is 6714 meter, 6714 meter. River Indus originate from the northern slope of the Kailash range, ठीक है। जो इंडस रिवर है वो हमारी वो यहीं से निकलती है, ठीक है, यहाँ से नॉर्दर्न स्लोप से निकलती है और आगे वो इधर से फ्लो करती है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट कि the north mostern range of the trans Himalaya range in India is the great Karakoram range. कहाँ पे है? Also known as Krishnagiri range, ठीक है, सबसे लास्ट वाली जो that is Karakoram range, Karakoram range ये वाली रेंज, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप इसको, this is Karakoram range. Okay, so this Karakoram range extend eastward from the Pamir for about 800 kilometre. Pamir कहाँ पे है? पामीर हमारा ये वाला पोर्शन रहा, ये पामीर नॉट है, ठीक है। इसके इधर हमारे हिंदुकुश, ठीक है, और इधर हमारे आता है कुनलुन माउंटेन्स, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। Pamir knot is the centre point, और इसको आप अम्ब्रेला भी कह सकते हैं। इसको क्या कहते हैं हम? अम्ब्रेला के नाम से भी जानते हैं। Next point about this Karakoram range, that is Karakoram range extend eastward from the Pamirs of 800 kilometer and its range with lofty peak, elevation 5500 meter and above. कितना इसका? 5500 meter and above, and it is the abode of some of the greatest glacier of the world outside the polar region. इसी में हमें क्या दिखता है? Some of the peaks more than 8000 meters above the sea level, जिसका नाम क्या है? के टू, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर्स। गॉडविन ऑस्टिन और is the second highest peak in the world and the highest peak in the Indian Union. Clear? तो ये के टू भी एग्जिस्ट करती है। And the Ladakh plateau lies in the north east of the Karakoram range. North जो लद्दाख प्लेट्यू का ये नॉर्थ हो गया, ईस्ट इधर को हो गया, ये वाला पूरा का पूरा पोर्शन लद्दाख प्लेट्यू का। उसके बाद next point, That is कि it has been dissected into a number of plains and mountains, that is Soda Plains, a Sky Chain, Lingchi Tang और Depsang Plains and Cheng Chen Chenmo, ठीक है। तो ये कुछ है कि इसके प्लेन्स एंड माउंटेन्स है। तो यहाँ तक होप्स हो कि आपको ट्रांस हिमालय समझ आ गया है। उसके बाद नेक्स्ट जो इसमें इंपॉर्टेंट माउंटेन पीक्स है और हाई हाइट है उनकी, उसको हमने यहाँ पे लिखा है। पहला आता है के टू, गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानी जाती है, 6111 मीटर की हाइट है। और उसके बाद आता है कंचनजंगा, दैट इज़ 8586 मीटर, नंदा देवी दैट इज़ 7816, कामेट दैट इज़ 7756 मीटर। और उसके बाद आता है Santoro Kangri that is 7742 metre. और उसके बाद आता है सासेर कांगड़ी दैट इज़ 7672 मीटर। और उसके बाद नेक्स्ट आता है दैट इज़ मैमोस्ट्रॉन्ग्स कांगड़ी दैट इज़ 7516, रिमो, हरदियोल, ठीक है, और चौकम्बा और त्रिशूल, ठीक है। अब वैसे तो ये दो तीन ही ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही है, ठीक है, हमेशा से ये वाले पॉइंट, बट अब इनमें से भी कई बारी पूछ लिए गए हैं, तो इसलिए आप इनको एक आई साइट डेफिनेटली करेंगे, ठीक है। बाकी ये तो डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए इनकी हाइट और कहाँ पे ये एग्जिस्ट करती है, ठीक है, कौन सी रेंज में एग्जिस्ट करती है। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है that is our great Himalaya. Great Himalaya आता है, जो मैंने मैप में कहाँ पे दिखाया था आपको ग्रेट हिमालय, आपको मैंने ग्रेट हिमालय ये वाला पोर्शन दिखाया था यहाँ पे, ये देखिए आप, ये वाला पोर्शन, ये ग्रेट हिमालय हमारा, ये पूरा का पूरा ग्रेट हिमालय है, ठीक है। ये कैसा पोर्शन है हमारा, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला portion, this is called the great Himalaya. Clear. उसके बाद माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें क्या है फीचर्स इसके, also known as inner Himalayas, central Himalayas और हिमाद्री के नाम से भी इसको जाना जाता है। The average elevations of this Himalayas goes above 6100 meter from the sea levels and, and an average width is about 25 kilometer. कितनी इसकी? 25 किलोमीटर इसकी विड्थ है। And it is, uh, mainly formed of the central crystallines, that is granite and gneiss overlain by the metamorphosed sediments, that is called limestones, and the folds in this uh, range are symmetrical with the steep south slopes and gentle north slopes, giving Hogbacks a long steep hills और mountain ridges, that is topography, and the mountain are convex to the south. कैसे ये कॉन्वेक्स टू द साउथ इस तरह से है। और इसी में हम क्या देखते हैं, terminate abruptly at the syntaxial bands, one in the Nanga Parbat in the north west and other in the Namcha Barwa in the north east. यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे नंगा पर्वत, यहाँ नामचा बारवा इज दिस पॉइंट, ठीक है। तो ये यहाँ पे इस तरह की यहाँ पे रेंज आपको देखने को मिलेगी ग्रेटर हिमालय की, ठीक है। So the next point is mountain range boast of the tallest peaks of the world, most of the which remains under perpetual snow, ठीक है, यानी कि जहाँ पे लगातार बर्फ़ पड़ी रहती है और ये वाले एरिया ऐसे हैं जहाँ पे हमेशा बर्फ़ से ये पहाड़ ढके रहते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं और इस रीजन जो ग्रेटर हिमालय रीजन है, regional name of the mountain Everest and इसका जो रीजन है दैट इज सागरमाथा, इसके जो क्षेत्रीय नाम दिए गए दैट इज सागरमाथा या Sagarmatha, that is the goddess of the sky exist in the Nepal. उसके बाद नेक्स्ट जो इसमें नाम दिया गया है that is Chomolungma, that is mother of the world and it is the name in the region China, that is Tibet. Next comes the passes in the Greater Himalaya. कि various passes exist there. The passes because they are generally higher than 4570 meter above sea level. कितना? 4570 मीटर सी लेवल से ऊंचाई पे है and are snow bound for most of the years. क्यों कुछ पासेज ऐसे हैं जो कि छः छः मंथ तक स्नो से ढके रहते हैं और उनका जो वहाँ से आवाजाही है वो क्लोज हो जाती है सिक्स मंथ के लिए। तो इसमें ज-, यहाँ पे हमने स्टेट्स लिखी है और पासेज लिखे हैं, अलग-अलग पासेज, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर की बात की जा रही है, जम्मू एंड कश्मीर में बोरजेल पास और जोजिला पास है। कौन सा पास है? बोरजेल पास और जोजिला पास। अगर आप इसको मैप में देखेंगे तो मैप में आपको जो बोरजेल और, अ, जोजिला पास है, ये हमारे पास कौन सा है? बोरजेल पास है और ये जोजिला पास है, ठीक है। तो ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बीच कनेक्टिविटी को शो करता है। उसके बाद नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, HIMACHAL PRADESH, बारालाचा और शिपकिला। कहाँ पे है? HIMACHAL PRADESH में बारालाचा और शिपकिला। तो यहाँ पे आप HIMACHAL PRADESH में देख पा रहे होगे दैट इज बारालाचा, ये वाला पोर्शन, ठीक है, बारालाचा वाला, और जो शिपकिला पोर्शन है दैट इज दिस वन, ठीक है। तो हिमाचल में और भी आते हैं, तो दैट इज डेब्रू पास और रोहतांग पास, ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप एक्स्ट्रा नॉलेज लेंगे। बट यहाँ पे मैं आपको मैं जो रेंज माउंटेन पासेज है ये मैं अलग एक वीडियो में आपको पूरा का पूरा डिटेल एनालिसिस करूँगा। ये तो ओनली एंड ओनली इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्म कर रहा हूँ, ताकि जब आप इस वीडियो को देखें तब तक आपको थोड़ा सा मैप में गो थ्रू करने का एक आइडिया सा बना रहे, ठीक है। सो नेक्स्ट हम यहाँ पे पढ़ेंगे दैट इज़ उत्तराखंड। उत्तराखंड में थांगला, नीति पास और लेपुलेख, और सिक्किम की अगर बात करें तो नाथुला और जेलपा है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे हमने पढ़े, ठीक है। कुछ एक पार्ट कहाँ पे Greater Himalayas में देखने को मिलते हैं हमें, ठीक है। उत्तराखंड वाला जो रीजन है this is this is our Uttarakhand. कौन सा वाला? This this one is Uttarakhand. और यहाँ पे आपको देखिए मुलिंगला, ठीक है, ये सारे के सारे पास यहाँ पे लिपुलेख, ठीक है, पास देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से। और उसके बाद आता है जो सिक्किम वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, तो यहाँ पे आपको दोनों पास देखने को मिलेंगे, ठीक है। कौन कौन से सिक्किम में हमारे पास है? नाथुला और जलपा पास देखने को मिलेगा, ठीक है। इसको आप हाईलाइट करिए पेपर में, ये सारे के सारे पूछे जाते हैं, कई बार पूछे गए पेपर में, तो इसलिए ये प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाला जो पोर्शन है आपका यहाँ पे ये प्रीलिम्स में आपको हेल्प करेगा, प्रीलिम में आपको ये डेफिनेटली हेल्प करेगा। अब आती है बात मिडल्स और the lesser Himalaya की। किसकी बात आती है? मिडल और the lesser Himalayas की बात अगर हम करते हैं तो it is in between the Shivaliks in the south and the greater Himalaya in the north. मैंने जैसे आपको मैप में थोड़ी देर पहले बताया था, अगर आप इसको थोड़ा सा दोबारा से देखने देखना चाहेंगे तो मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ दिस वन, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको मिडल हिमालयाज़ की एग्जिस्टेंस दिखाई थी, कहाँ पे ये वाला रेंज, ठीक है। ये जो रेंज है, ये रेंज ये हमारी क्या है, मिडल हिमालय की रेंज है, क्योंकि ये शिवालिक्स और ग्रेटर हिमालय के बीच में एग्जिस्ट करता है, तो इसलिए इसको हम यहाँ पे अब पढ़ने वाले हैं। किसको पढ़ने वाले हैं? मिडल और the lesser Himalayas को पढ़ने वाले हैं। अब यहाँ runs almost parallel to the both ranges and parallel का मतलब समझ ले समान अंतर चलता है, ये मतलब इन दोनों के बीच में तो इनके समानुपात में ही डेवलप uh, होगा, ठीक है। और साथ ही साथ it is also called the Himachal और लोअर हिमालयाज। क्या कहा जाता है इसको? हिमाचल या लोअर हिमालय के नाम से भी इसको जाना जाता है। Lower Himalayan ranges are 60 to 80 kilometre wide. कितनी है? 60 से 80 किलोमीटर ये चौड़ी है। एंड अबव द सी अगर इसको देखेंगे तो ये 2400 किलोमीटर की लेंथ है इसकी, ठीक है। सॉरी नॉट सी लेवल, ठीक है, सी लेवल हम अभी नेक्स्ट पढ़ने वाला पॉइंट, बट इसका क्या है 2400 किलोमीटर इसकी कुल लेंथ है। जो ये वाला इसका एलिवेशन है that is twenty four hundred kilometre और जो ये वाला पोर्शन है, ठीक है, इसकी जो विड्थ है that is sixty to eighty kilometre, ठीक है। और जो इसकी एलिवेशन है from the sea level that goes up to thirty five hundred metre to forty five hundred metre, कितना है, पैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर तक इसकी हाइट एग्जिस्ट करती है। लगभग लगभग आप ये लेके चले कि यहाँ पे भी आपको काफ़ी ऊँचे ऊँचे पर्वत देखने को मिलेंगे, ठीक है। और many peaks are more than पाँच हज़ार पचास metres above the sea levels and are snow covered throughout the year, यानी कि वो पूरे साल भर बर्फ से ढकी रहती है। Lower Himalayas have steep bare southern slopes and steep slopes prevalented soil formation, ठीक है। यहाँ पे क्या है, जो मृदा नई नई मिट्टी बनने के लिए ये हेल्पफुल रहते हैं। And more gentle forest covered northern slopes भी यहाँ के हमें देखने को मिलता है। Then comes our next point. In Uttarakhand the middle Himalayas are marked as the Mussoorie and Nagtibba, ठीक है, जो हमारा उत्तराखंड वाला पोर्शन आता है मसूरी और नागटिब्बा, वहाँ पे हमें देखने को मिलता है। And the Mahabharat lake is southern, is, is in southern Nepal, is a continuations of the Mussoorie range, ठीक है, जो मसूरी रेंज आती है उत्तराखंड से आगे, this is go with the southern Nepals with Mahabharat lakes and east of the Kosi river and Saptakoshi, Sikkim, Bhutan, Miri, Abor and Mishmi hills represent the lower Himalayas, ठीक है। तो ये सारा का सारा जो पोर्शन है, ठीक है, कहाँ पे लोअर हिमालय का, यहाँ पे मैं अगर आपको इसको दोबारा से दिखाऊं, ये वाला पोर्शन, सॉरी जस्ट वेट, ये वाला पोर्शन यहाँ पे, ठीक है। तो ये जितना भी पोर्शन है, ये देखिए आप यहाँ पे उत्तराखंड वाला, उत्तराखंड से आगे ये फिर नेपाल में जाता है, फिर आगे यहाँ से आगे ये सिक्किम एंड अरुणाचल तक चला जाता है ये पोर्शन पूरा का पूरा, ठीक है। तो इस पॉइंट्स को अगर आप यहाँ पे देखेंगे, ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये थोड़ा सा मैंने इसको हाईलाइट किया, ये मिडल हिमालय का पोर्शन है ये सारा का सारा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कौन कौन से एरियाज एग्जिस्ट करते हैं, दैट एरियाज आर, ठीक है, यहाँ पे मैंने आपको बताए थे ये सारे के सारे एरियाज, ठीक है, Miri, Abor, Mishmi hills represent the lower Himalayas, Saptakoshi, Kosi river, है ना, ये सारा का सारा। तो ये आपको प्यारे बच्चों याद रखना है, ये वाले पोर्शन याद रखने होते हैं, ये पेपर में प्रीलिम में आपको हेल्प करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं और ये पेपर में सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद आता था middle Himalaya ranges are more friendly to human contact as well as the majority of Himalayas hill resorts like Shimla and Mussoorie, Ranikhet, Nainital, Almora and Darjeeling etcetera are located here, ठीक है। जितने भी हमारे हिल स्टेशन है या आप बोल सकते इसके टूरिस्ट पॉइंट्स है तो वो भी आपको इसी हिमालयन रेंज में देखने को मिलेंगे। कौन सा जो हमारा मिडल हिमालय है वहाँ पे आपको शिमला भी देखने को मिलेगा, मसूरी भी मिलेगा, रानीखेत भी मिलेगा, नैनीताल मिलेगा, अल्मोड़ा मिलेगा, दार्जिलिंग मिलेगा। ये सारी की सारी लोकेशंस आपको मिडल हिमालय में देखने को मिलेगी। तो आप मिडल हिमालय याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है important point, that is important ranges और the of the lesser Himalayas and their region location, ठीक है। सो द पीर पंजाल रेंज में हमारे को देखने को जो एरिया आता है that is Jammu and Kashmir and they are to the south of the Kashmir valley. फिर आता है दूसरा दैट इज़ धौलाधार रेंज, ठीक है, ये HIMACHAL PRADESH में देखने को मिलेगी आपको। फिर जो नेक्स्ट थर्ड है इंपॉर्टेंट है that is Mussoorie range and the Nag Tibba range that is exist in the Uttarakhand and Mahabharat lake that is in the Nepal. वैसे मैंने ये ऑलरेडी आपको बता दिया था, पर यहाँ पे थोड़ा सा चार्ट में, चार्ट में अलग से बना दिया गया, टेबल में अलग से बना दी के प्रेजेंट किया है। अब आती है नेक्स्ट इसी में, ठीक है, हमारे पास जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is Pir Panjal range in Kashmir is the longest and the most important range, ठीक है। ये पीर पंजाल रेंज कहाँ पे है? कश्मीर में देखने को मिलेगी आपको। ये हमारा कश्मीर है, तो यहाँ पे ये पीर पंजाल रेंज है। It extend from the Jhelum river to the upper Beas river for over 300 kilometre. जो इसका डिस्टेंस है वो कितना है, विड्थ है दैट इज़ 300 किलोमीटर्स के वास्ट एरिया में। And it rises to 5000 metres and contain mostly volcanic rocks. कौन सी रॉक्स यहाँ पे पाई जाएगी? वॉल्केनिक रॉक्स पाई जाएगी। तो जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा वही चीज़ें मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ, लिखता हूँ, बाकी चीज़ें मैं यहाँ पे लिखने की कोशिश नहीं करता। अब इसमें अगर मैं बात करूँ पासेज की, पीर पंजाल में कौन कौन से पासेज आते हैं? First is Pir Panjal pass that is 3480 metre and the Bedales that is 4270 metre. उसके बाद आता है गोलबाघर पास दैट इज़ 3812 मीटर की ऊंचाई पे है। और नेक्स्ट जो पास है that is Banihal pass that is 2835 metre की ऊंचाई पे। इसी तरह से the Banihal pass is used by the Jammu Srinagar highway and Jammu Baramulla railway, ठीक है। किस किस के द्वारा यूज़ किया जाता है? जम्मू श्रीनगर हाईवे और साथ ही साथ जम्मू बारामूला रेलवे के द्वारा बनिहाल पास का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आता है the Krishna Ganga, Kishan Ganga, the Jhelum and the Chenabs cuts through the ranges. And next important point है, ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा होप सो कि जो किशन गंगा है, झेलम है और चिनाब है वो इसी रेंज से निकलती है और इसी रेंज को काटती हुई आगे बढ़ती है। Then comes the south east of the Ravi, the Pir Panjal continue as Dhauladhar range and passing through Dalhousie, Dharamshala and Shimla. ठीक है, तो ये रावी नदी किन किन एरिया को कवर करती हुई जाती है। तो वैसे रिवर्स जब हम करेंगे तो इसमें हम इसको पूरा डिटेल्स करेंगे, बट फिलहाल भी आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी रिवर रावी है, ठीक है, वो पहले तो पीर पंजाल में एग्जिस्ट करती है, उसके बाद ये धौलाधार रेंज से आगे निकलती हुई कहाँ कहाँ जाती है, डलहौजी, धर्मशाला एंड शिमला। इंपॉर्टेंट जो इसमें वैलीज आएगी, इंपॉर्टेंट वैलीज, ठीक है, तो ये भी आप देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। So between the Pir Panjal and the Zanskar range, Pir Panjal और जास्कर रेंज के बीच में मेन हिमालयाज आता है, lies the valleys of Kashmir and the synclinal basin of the valley is flowed with alluvials or lacustrines, that is lake deposit, and fluvials, that is river action and glacial deposits. And इसके साथ झेलम रिवर है जो मेंडर्स बनाती है through these deposits and cut a deep gorge in the Pir Panjal through which it drains, जिसमें कि Kashmir is a like basins with very few outlet. और HIMACHAL PRADESH में भी there is a Kangra valley, ठीक है, जहाँ पे हमें देखने को मिलती है, and it is a strike valley and extend from the foot of Dhauladhar range to the south of Beas. In the other hand, the Kullu Valley is the upper course of the Ravi and is a transverse valley. ठीक है, कैसी वैली है? ट्रांसवर्स वैली है। उसके बाद नेक्स्ट एंड इम्पोर्टेंट जो हमारे पास पोर्शन बच गया है वो कौन सा बचा है? That is our Shivalik range. ठीक है, शिवालिक रेंज भी मैंने आपको मैप में बताया था। शिवालिक रेंज कहाँ पे एग्जिस्ट करती है? शिवालिक रेंज हमारी एग्जिस्ट करती है दिस पोर्शन में, जो हमारे पास मिडल हिमालय के बाद लास्ट एंड इम्पोर्टेंट पोर्शन बच जाता है, this one, this is our Shivalik range. ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास शिवालिक रेंज है, ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन लोअर पोर्शन, ठीक है, this is called as the Shivalik range. उसके बाद हम नेक्स्ट इसमें देखेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट, दैट इज कि also known as the outer Himalaya. इसको हम कि, किस नाम से जानते हैं? आउटर हिमालय के नाम से भी जानते हैं। और साथ ही साथ locates between the great plains and the lesser Himalaya. Great plains समझ रहे हैं ना आप, यहाँ से नीचे को हमारे पास क्या है, ग्रेट प्लेन्स आ जाते हैं, ठीक है, गंगा के मैदान एटसेट्रा आ जाते हैं। ऊपर को हमारे पास यहाँ से लेसर हिमालय है, ठीक है, तो यहाँ पे बीच का जो पोर्शन है that is Shivaliks. And the altitude varies from 600 metre to 1500 metre, यानी कि इसकी जो अब आप सी लेवल्स देखेंगे तो 600 मीटर से लेकर 1500 मीटर की हाइट रहती है। और runs for a distance of 2400 kilometre from the Potwar plateaus to the Brahmaputra valley. ठीक है, पोटवार प्लेट्यूज से ब्रह्मपुत्रा वैली के बीच ये 2400 किलोमीटर के दायरे में फैली हुई रेंज है। And the southern slope of the are steeps while the northern slopes are gentles. ठीक है, so the wide width of the Shivaliks varies from 50 kilometre in Himachal Pradesh to less than 15 kilometre in Arunachal Pradesh. यानी कि जो इसकी विड्थ है वो हिमाचल में ज़्यादा है और जैसे जैसे ये ईस्ट की तरफ जाती है अरुणाचल प्रदेश में इसकी जो विड्थ है वो केवल और केवल 15 किलोमीटर हो जाती है। यानी कि अगर आप इस एचपी में कितना लिखेंगे तो एचपी में ये मोर देन 50 किलोमीटर है और अगर आप इसकी बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश में तो ये रह जाती है केवल और केवल मात्र 15 किलोमीटर की विड्थ में। And they are almost unbroken chains of low hills except for a gap of 80 to 90 kilometer which is occupied by the valley of the Tista rivers and Raidak rivers. Important, ठीक है। So Shivalik ranges uh, from north east India up to the Nepals are covered with the thick forest. यानी कि जितना भी इसका ये वाला पोर्शन आप देखेंगे, अगर इसमें आप इस तरह से इसको मैप को देखेंगे तो यहाँ पे जो ये वाला पोर्शन है आ, कौन सा नॉर्थ ईस्ट इंडिया का, ठीक है, नेपाल्स एटसेट्रा, ठीक है, ये वाला portion covered with the thick forest, ठीक है, यहाँ पे क्या है काफ़ी ज़्यादा घने जंगल पाए जाते हैं। And are the forest cover decreased toward the west from Nepal and quantum of rainfall decrease from the east to west. यानी कि यहाँ से जब इधर की तरफ आते हैं तो जो वर्षा है उसका जो रेंजेस है वो धीरे धीरे इधर की तरफ कम होती है और अगर हम ईस्टवर्ड की तरफ जाएंगे तो हमें रेनफॉल ज़्यादा देखने को मिलेगी in the Shivaliks and Ganga plains. So the southern slopes of the Shivalik ranges in Punjab and Himachal Pradesh are almost devoid of forest covers and uh, these slopes are highly dissected by the seasonal streams called chos, as well as the valleys are part of the synclines and hills are part of the anticlines or antisynclines. Clear? Then important point, this is a very important for the point of uh, again prelims. The Shivaliks are known by different names in different area. जैसे कि इसको जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू रीजन में इसको क्या कहेंगे, दैट इज़ जम्मू हिल्स। और साथ ही साथ इसमें जो डा डफला, मीरी, अबोर और Mishmi hills, it is called in Arunachal Pradesh, ठीक है। और इसके बाद आता है ये थोड़ा सा यहाँ पे जो हेडिंग है तो इधर उधर हो गई है, तो आप इसमें ज़्यादा घबराने की कोशिश ना करें, यू विल अंडरस्टैंड इट, ठीक है। तो आपको पता चलेगा कि जो स्टेट है वो कौन सी है और जो नाम है वो कौन से है, ठीक है। उसके बाद आता है जैसे द धांग रेंज, धांग रेंज और दुंदवा रेंज, ये कहाँ पे कहा जाता है इसको, उत्तराखंड में। तो ये जो वाला पोर्शन है यहाँ पे, इसको आपको क्या करना है, रीजन लिखना है और इसको नेम ऑफ शिवालिक्स लिखना है इधर, नेम ऑफ शिवालिक्स, ठीक है। तो ये आप करेक्ट करिएगा।
फिर आता है इसमें चूरिया घाट हिल्स, ये कहा जाता है नेपाल में, ठीक है, तो नेपाल में इस नाम से जाना जाता है। उसके बाद आता फॉर्मेशन ऑफ दून्स या duras, that is Shivalik hills were formed by the accumulation of conglomerates, that is sand, stones and silt, gravels या डेब्रिज एटसेट्रा। तो इस तरह से यहाँ पे अलग-अलग तरह के दून्स बने हैं and these conglomerations in the initial stages of depositions obstructed, uh, the course of the rivers, ठीक है, जो जैसी ये यहाँ पे, ठीक है, uh, सो सैंड स्टोन सिल्ट यहाँ पे इकट्ठा हुआ तो यहाँ से जो रिवर फ्लो कर रही थी उसने इसके रास्ते को रोक लिया, uh, with the passage of time and draining from the higher reaches of the Himalayas and formed temporary lake. तो यहाँ पर क्या बनी, कुछ समय के लिए जैसे यहाँ पे रोका तो यहाँ पर ये जैसे आगे से यहाँ से पहाड़ जैसा बन गया और यहाँ पे पीछे जब पानी भरता गया भरता गया तो एक तरह की टेम्परेरी लेक बन गई। With the passage of time these temporary lake accumulated more and more conglomerates and the conglomerates were well settled at the bottom of the lake. तो जितना भी यहाँ से बहाव बहा के नदी ला रही थी तो उसको यहाँ पे डिपॉजिट कर रही थी। And when the rivers were able to cut their course through the lakes filled with conglomerates deposits, the lakes were drained away, leaving behind plains called dunes or dunes in the west and the Duras in the east, and Dehradun in Uttarakhand is the best example. जो देहरादून है वो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। एंड कोटा, पाटली या कोठारी, चुम्बी या क्यादरा, ठीक है, या उधमपुर या Kotli are some other important example of the dune. तो ये हमने पूरा का पूरा कंप्लीट एनालिसिस किया। होप सो कि आपको इससे काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिली होगी दोस्तों। तो इस वीडियो को like, subscribe my YouTube channel कर, कर दीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए बने रहे हमारे YouTube चैनल के साथ। Thank you to watch this important video.